नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Teacher Job sahi hai YouTube channel पे। फ्रेंड्स, अ, मैं delhi ncr की वैकेंसीज आपके साथ डेली शेयर करता हूं और, अ, ये आज मैं जो वैकेंसी शेयर करूंगा वो है थर्सडे की वैकेंसी, बट, अ, थर्सडे को नहीं शेयर कर पाए थे इसलिए आज करता हूं। तो इसमें क्या है देख लीजिए, बहुत सारी वैकेंसीज रिपीट हुई हैं। अगर मैं बात करूं, जैसे ये देखिए समर विला, इसकी वैकेंसीज मैंने, अ, पिछले कई दिनों से आपको, आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि ये रिपीट हो रही है ना। तो अगर आपने, आपने मेरी वीडियोस देखी होंगी एक दो दिन के पहले के, तो आपको क्लियर होगा कि ये वैकेंसीज बार-बार आ रही हैं। तो फिर भी अगर आपने अप्लाई नहीं किया, मैं ऐसे ही बाहर से ही बता देता हूँ। वसुंधरा इनक्लेव से समर विला स्कूल में वैकेंसी निकली है, आप पहुँच जाइएगा। सेक्टर 22 NOIDA से निकली हुई वैकेंसीज पहुँच जाइएगा। ग्रेटर NOIDA से निकली हुई, इसकी पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगी मेरे, अ, टेलीग्राम चैनल में, तो वहाँ से जाके आप वन बाय वन करके देख पाएंगे, है ना। उसके बाद से ये वैकेंसीज भी रिपीट हो रही हैं, Mata Jai Kaur public school and Jaspal Kaur public school, ये, अ, शालीमार बाग से हैं, ये भी रिपीट हो रही हैं। अगर आप नहीं देखें वीडियोस तो एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, सबको समझ में आ जाएगा। रामजस स्कूल आनंद पर्वत प्रिंसिपल की requirement, Uttam school for girl Ghaziabad Shastri Nagar से वैकेंसीज हैं। मतलब आप ये बोल नहीं पाएंगे कि NOIDA से वैकेंसीज नहीं आ रही है, GHAZIABAD से वैकेंसीज नहीं आ रही है, क्योंकि वैकेंसीज बहुत अच्छी आ रही हैं। और ये सिलसिला चालू हो गया, आपको इंटरव्यू की तैयारी करते रहिए, न्यू सेशन के लिए वैकेंसीज बहुत आएंगी। अब इंदिरा, ये एक, ये एक वैकेंसीज देख लेते हैं, ये थोड़ा रिपीट नहीं हो रही है मुझे ऐसा लग रहा है। इंद्रप्रस्थ इंटरनेशनल स्कूल सेक्टर 10 द्वारका से वैकेंसी है। वॉक इन इंटरव्यू होगा नाइन्थ दिसंबर 2023 को। तो यहाँ जो रिक्वायरमेंट है वो PhD English, TGT English, science, mathematics, vocal music instructor, instructor, dance instructor, special educator, public relation officer, accountant, front office executive की जरूरत है। तो आप अप्लाई कर लीजिएगा। एक ये वैकेंसी देख लीजिए, west enclave Pitampura, female candidates की ही रिक्वायरमेंट है। PhD English, TGT social science, English receptionist, nursery incharge, French abacus teacher and lower division clerk की। 10 डेज के अंदर में आपको अप्लाई करना है। एक ये देख लीजिए, कुछ नया दिख रहा है, ये पीएसएम पब्लिक स्कूल प्रताप विहार खिड़की एक्सटेंशन नागलोई से है। ये पीजीटी के लिए और TGT के लिए वैकेंसी है। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दिसंबर को आप वॉक इन इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। तो जो भी फ्रेंड्स वॉक इन इंटरव्यू के लिए तैयारी कर रहे हैं आप जरूर जाइए। टैगोर इंटरनेशनल स्कूल बसंत विहार से रिपीट हुई है, आप चेक कर लीजिएगा प्लीज़। सेंटवरी पब्लिक स्कूल से वैकेंसीज हैं, TGT की, प्री प्राइमरी टीचर की, और नर्सरी टीचर की, कंप्यूटर टीचर की, music dance art and craft teacher, special educator and receptionist की। तो वॉक इन इंटरव्यू यहाँ भी है, नाइन टू ट्वेल्व नून के बीच में आप जाके इंटरव्यू दे सकते हैं।
नीलगिरी पब्लिक स्कूल, इसमें टीचिंग पोस्ट की नहीं है, नॉन टीचिंग पोस्ट की है। बाल निकेतन संगम विहार से है, TGT PRT others की वैकेंसी निकली हुई है। तो ये सभी वैकेंसियाँ रिपीट हुई हैं, फिर भी मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। जो पीडीएफ होगा आप उस, उससे आप इजीली समझ पाएंगे। बाकी एक वैकेंसीज के बारे में आपसे बात करना था। ये पतंजलि गुरुकुलम से वैकेंसीज हरिद्वार से निकली हुई थी और इसकी पीडीएफ मैंने डाउनलोड करके रखा है, तो आप भी इसको कैसे आप देखेंगे, देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है उनकी। रिक्रूटमेंट सेक्शंस पे जाइए, टीच टीचिंग पे जाइए और यहाँ से जाके जब व्यू डिटेल्स करेंगे ना तो ये सारी चीज़ें खुल के आ जाएंगी, ठीक है। तो अभी ये डाउनलोड करके रखा हुआ है, मैं बस आपको ये बता देता हूँ कि आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। जैसे रिक्रूटमेंट में टीचिंग का क्लिक किया आपने, अप्लाई फॉर जॉब, ये रहा अप्लाई करने का पूरा इनका प्रोसीजर, ठीक है। तो यहाँ से जाके इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा। यहाँ पे रिज्यूम चूज़ करने का ऑप्शन आ रहा है, आप अपलोड कर सकते हैं यहाँ से रिज्यूमे और सबमिट कर सकते हैं। तो ये फुल प्रोसेस होगा आपको अप्लाई करने का। अब डिटेल्स में देख लेते हैं कि वैकेंसीज है क्या। जैसे कि मैंने बताया, मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं वो पेज आपके सामने ओपन करता हूँ। तो ये है पूरी वैकेंसी, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में आ, दोनों में दिया हुआ है, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से आप इसको जब पढ़ेंगे तो हिंदी और इंग्लिश दोनों है। आइए हम इंग्लिश के बारे में बात करते हैं और देख लेते हैं। पहले तो ये कुछ नॉन एकेडमिक के लिए है, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए सब निकला हुआ है और कुछ टीचिंग पोस्ट के लिए। तो चलिए हम ये नॉन टीचिंग जो पोस्ट के लिए जो दिया हुआ है इसको स्किप करते हैं और डायरेक्ट हम चलते हैं टीचिंग पोस्ट के लिए जो वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से एडवर्टीजमेंट आएगा। नर्सरी टू ट्वेल्थ ये स्कूल है और invite application for Hindi PRT के लिए फोर है, इंग्लिश के लिए फोर है, मैथ्स के लिए फोर है, ईवीएस के लिए फोर है, संस्कृत के लिए एक और पीआरटी और टीजीटी में एक एक है, computer, Chinese, French, German, Japanese के लिए एक एक वैकेंसियाँ हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए थ्री हैं, भरतनाट्यम डांस फ्रॉम फॉर्म के लिए एक है, फ्लूट के लिए, वोकल हारमोनियम के लिए एक, तबला एक और सैंथाइजर के लिए एक, गिटार के लिए एक की वैकेंसी है। फिर hockey, football, basketball, volleyball, tennis, badminton जो कोच होते हैं उनके लिए दो दो है। Academician who can complete lead the academic part up up till tenth class one vacancy है। Junior and senior wing academic coordinator की वन वन वैकेंसियाँ हैं। तो वैकेंसीज आप देख लीजिए, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज निकली हुई हैं और हर एक फील्ड से निकली हुई हैं। अब यहाँ पे आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि जो रिक्वायरमेंट है उस, उसके लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। तो required educational qualification for PRT graduate with DElEd. अगर आप बीएड हैं तो भी आप कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बट डीएलएड है तो प्राथमिकता दी जाएगी, प्रायोरिटी दी जाएगी। TGT में ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट विद बीएड होना चाहिए। रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस, थोड़ा सा ये ध्यान देने वाली बात है कि एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए है, मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। Salary according to seventh pay commission, इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा आपको। सेवन्थ पे के, के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी, ये अच्छी बात है। क्योंकि आप जैसे कि आप केवी में अप्लाई करते हैं या और भी जगहों पे अप्लाई करते हैं, नहीं हो पाता है तो आप निराश हो जाते हैं। बट यहाँ पे जैसे इस तरह के जो स्कूल है ना, ये भी आपको पीआरटी के लिए आपको पचास से साठ हज़ार रुपये देंगे, तो इससे अच्छी बात कुछ नहीं हो सकती है। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, दिल्ली के आसपास हैं या आप कहीं से भी वीडियोस देख रहे हैं तो आप अप्लाई ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि ये रेसिडेंशियल स्कूल टाइप का होता है और ये सारी फैसिलिटीज़ आपको इसमें मिलेंगी। इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स में रजिस्टर, तो रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने आपको बता दिया, डायरेक्ट आप जाएंगे यहाँ पे, ये देखिए रिक्रूटमेंट सेक्शन पे, टीचिंग पे, और ये रहा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। ठीक है, तो यहाँ से जाके इसको रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, रजिस्टर हो सकते हैं। ठीक, अच्छा, इसकी जो लास्ट डेट होगी वो थर्टी दिसंबर होगी, तो आप ध्यान दीजिएगा। Shortlisted candidate will be inform by mail और टेलीफोन बाय थर्टी फर्स्ट, तो थर्टी फर्स्ट तक आपको क्लियर कर दिया जाएगा। और सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को पहले ऑनलाइन इंटरव्यू लेंगे, फिर उसके बाद डेमो के लिए ये बुलाएंगे, ऑफलाइन इंटरव्यू लेंगे। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कोई चीज़, तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इनसे बात कर सकते हैं। और मेल कैंडिडेट से ज़्यादा फीमेल कैंडिडेट्स को ये प्रायोरिटी देंगे। तो ये सब चीज़ें क्लियर हो गई। अच्छी वैकेंसीज है, भर सकते हैं आप। परमानेंट बेस्ड पे ये वैकेंसी निकली हुई है, नॉन टीचिंग पोस्ट से भी कुछ निकली हुई है, तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट आपको मैंने डिस्कस कर दी है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अप्लाई कर लीजिएगा। और अगर आप दिल्ली से हैं तो भी आप ज़रूर जाएं, या दिल्ली के बाहर से हैं तो भी आप ज़रूर जाएं। ठीक है, बाकी वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। अगर आपको, आपने कभी गुरुकुलम में पढ़ाया हो या आप कभी आप एग्ज़ाम देने गए हों या इंटरव्यू देने गए हों, तो आप एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। Thank you so much.